मैं डॉक्टर बालिसो पर साथ लोके स्वांटर कैनल से तरूत आजा ब्रेकिन न्यूज के साथ आए देखिए ब्रेकिन न्यूज यूपी में बिजली दर बलाने पर आमादा पावर कॉर्परेशन प्रदेश में 30-35 फिजदी मेंगी हो सकती है बिजली पावर कॉर्परेशन ने चौती बार कास्ट डाटा बुक में कोई बदलाव नहीं किया है यदि पावर कॉर्परेशन के प्रिस्ताव को विधित न्यामक आयोग ने हरी जंडी दी तो विजली कनेक्शन की नई दरों में 30-35 फिजदी व्रद्धी हो जाएगी यानि पावर प्रिस्ताव भी जाता है भारी विरोगत के बाद आयोग ने दरे संसुदित कर प्रिस्ताव देने का निर्देश दिया था लेकिन गैरेक्टूब को दाखिल किये गये संसोधित कास्ट डाटाबुक में कोई बदलाव नहीं किया गया है इस प्रस्ताव को मंचूरी मिली तो छोटे बड़े उद्योगों की सिक्योटी रासी में 50-100% से ज़्यादा बड़ोत्री हो सकती है इसे नद्यों के लिए नए कनेक्शन की दरों में 100% से ज़्यादा बड़ोत्री हो सकती है इसका सीधा धार कनेक्शन धारक पर पड़ेगा उत्तर पुदेश राज विधित अबोगता परसत के अद्देश्व एलेक्टिसिटी सप्लाई कोड रिव्यू पैनल के सदस्य अवदेश कुमार वर्मा ने कहा कि हर इस्तर पर बिजली दरें बढ़ाने का विरूत किया जाएगा जल्दी जब आयोग रिव्य पैनल सबकमेटी की बैठक बुलाएगा तो उसमें अब यह वहारिक दरों का विरूत करेंगे ट्रांसफार्मर की विरस्था में मिलेगा फायदा नई संसुदित कास्ट टाट अबुक प्रिस्ताव में ट्रांसफार्मर की विरस्था में कुछ बदलाव किये गए है 16 कविये तीन फेस वर 10 कविये सिंगल फेस ट्रांसफार्मर के मामले में किसानों को रहत मिलेगी उन्हें अनिवार रूप से 35 कविये का ट्रांसफर नहीं लगाना पड़ेगा बारे किलो वार्ट, नई कनेक्शन, बारे आर्स, पावर तक के नई निजी नलको पर 16 कविये ट्रांसफर से भी काम चल जाएगा प्रिपेड मोटर की दरह ते नहीं उख़ा है सवाल नई काउस्ट डाटा बुक में अभी भी स्मार्ट प्रिपेड मीटर की दरों को पावर कॉर्परेशन ने दाखिल नहीं किया है जब कि सभी बिजली कम्प्रियों में स्मार्ट प्रिपेड मीटर की टेंडर हो चुके हैं फानल और नई दरें तै हो चुकी हैं ऐसे में दरों को ना प्रिस्तावित करने को लेकर सवाल उठ रहे हैं आयो की ओर से बुलाई जाने वाली सप्लाई कोड रिव्यू पैनल की बैठक में उभुकता परिशद इस बलुत्री का विरोध करेगा साथी पैनल की बैठक में उभ